नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी इस यूट्यूब चैनल पे। साथियों, आज हम देखने वाले हैं stat Bank of India की धमाकेदार स्कीम के बारे में, जिसके अंदर आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न मिलने वाला है और इसके अंदर बेनिफिट बहुत सारे हैं। जैसे कि आप investment करो तो एफ डी से तीन से चार गुना रिटर्न आप आराम से ले सकते हो। स्टेट बैंक का ये स्कीम है, उसके अंदर बहुत सारे लोगों ने पैसा लगाया है और अच्छे रिटर्न ले रहे हैं आज की तारीख में। इसके अंदर आप भी चाहे तो इसके अंदर investment कर सकते हो, अपना एक हज़ार दो हज़ार जैसी आपकी कैपेसिटी है उसके हिसाब से आप कर सकते हो। तो आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं डिटेल में क्या कुछ खास है। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक कर लो मेरे यारो। सबसे पहले बात करें तो साथियों, ये स्कीम का नाम है S B I Nifty index fund. ये जैसा नाम है वैसा ही इसका investment है। निफ्टी के टॉप फिफ्टी जो शेयर होते हैं उसके अंदर ये फंड इन्वेस्ट करता है और इसके अंदर रिस्क मिनिमाइज हो जाता है, यानी कि बहुत रिस्क नहीं है, मीडियम रिस्क है। इसके अंदर आप आराम से investment कर सकते हो। इसके हम रिटर्न की बात करें तो इसका रिटर्न है ऑल टाइम रिटर्न इसका है बारह परसेंट और लास्ट फाइव ईयर में इसने रिटर्न निकाल के दिया है बारह पॉइंट सतहत्तर परसेंट। और तीन साल के रिटर्न की हम बात करें तो इसका रिटर्न है twenty three point forty nine percent और लास्ट वन ईयर में इसका रिटर्न है थर्टीन परसेंट, यानी कि काफ़ी अच्छा रिटर्न निकाल के दिया है इस स्कीम के अंदर। अभी दोस्तों हम बात करें तो इस स्कीम में आप पैसा कैसे लगा सकते हो। इस स्कीम के अंदर आप एस I P यानी कि मंथली आप investment कर सकते हो पाँच सौ रुपया से, हर महीने पाँच सौ पाँच सौ हज़ार हज़ार दो दो हज़ार, जितनी आपकी कैपेसिटी है उसके हिसाब से आप investment कर सकते हो। अभी दोस्तों हम बात करें तो इसमें अगर एक साथ पैसा इन्वेस्ट करना है तो आप लमसम भी इन्वेस्ट कर सकते हो, मिनिमम पाँच हज़ार से कर सकते हो, पाँच लाख दस लाख जितनी आपकी कैपेसिटी है उसके हिसाब से आप investment कर सकते हो। दोस्तों अभी इसकी बात करें एक्सपेंस रेशियो, एक्सपेंस रेशियो इसका है जीरो पॉइंट वन एट, यानी कि ये भी बहुत कम है। एक्सपेंस रेशियो मतलब म्यूचुअल फंड आपका पैसा जो मैनेज करता है उसके ऊपर चार्ज लेता है, ये जीरो पॉइंट टू जीरो है, यानी कि काफ़ी अच्छा एक रेशियो है। अभी दोस्तों हम बात करें तो एग्जिट लोड, यानी कि आप फंड को एक साल बाद बीच में निकल जाना चाहते हो तो खाली zero point two zero charge लगेगा और आराम से आप अपना पैसा विड्रॉ कर सकते हो। अभी इंपॉर्टेंट टॉपिक की बात आती है, आपका पैसा तो ले लिया इसने, फिर आपका पैसा ये डालता कहाँ पे है, यानी कि कौन कौन शेयर में investment करता है। सबसे पहले हम बात करें तो रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड, ये शेयर का पैसा दस परसेंट जा रहा है रिलायंस में। फिर H D F C bank में दस परसेंट है, आई सी आई सी आई बैंक लिमिटेड में इसने आठ परसेंट investment किया है, H D F C limited में भी साढ़े छः परसेंट है, इन्फोसिस में फाइव पॉइंट सिक्स थ्री है, फिर I T C में है, टाटा कंसल्ट प्राइवेट लिमिटेड में है, फिर एल एंड टी में आप देखो तो थ्री पॉइंट सिक्स जीरो है, कोटक महिंद्रा बैंक में यहाँ पे थ्री पॉइंट फाइव नाइन है, फिर एक्सिस बैंक में तीन परसेंट का इसने investment किया है। अभी दोस्तों हम आगे बात करें तो आप कितना investment करोगे तो कितना रिटर्न मिलेगा। हम मानो कि तीन हज़ार आप investment करोगे इसके अंदर पाँच साल के लिए तो आपका टोटल investment हो जाएगा एक लाख अस्सी हज़ार रुपया और उसके सामने आपको रिटर्न मिलेगा सिक्सटी सेवन थाउजेंड रुपया और टोटल जो रिटर्न हो जाएगा वो आपको हो जाएगा दो लाख सैंतालीस हज़ार रुपया। यही स्कीम अगर आप दस साल कंटिन्यू करते हो तो आपका टोटल investment होगा तीन लाख साठ हज़ार और उसके सामने रिटर्न आपको मिलने वाला है तीन लाख सैंतीस हज़ार छः सौ और टोटल जो रिटर्न होगा छः लाख सत्तानवे हज़ार रुपये आपको यहाँ पे मिलने वाला है। दोस्तों अगर ये स्कीम आप बीस साल चलाते हो तो आपका टोटल investment हो जाएगा सात लाख बीस हज़ार और उसके सामने आपको रिटर्न मिलेगा बाईस लाख रुपया। देखो आप कितना कंपाउंडिंग पावर इफेक्ट स्टार्ट हो गया, सीधा आप टेनर डबल किया और पैसा सीधा चार गुना हो गया और टोटल रिटर्न मिलेगा उनतीस लाख सत्तानवे हज़ार रुपया आपको रिटर्न मिलने वाला है। अभी दोस्तों हम तीस साल ये investment चलाएंगे तो तीस साल का टोटल investment हो जाएगा दस लाख अस्सी हज़ार रुपया और आपको यहाँ पे रिटर्न मिलने वाला है पचानवे लाख और टोटल जो रिटर्न होगा एक करोड़ पाँच लाख रुपया, यानी कि काफ़ी अच्छा रिटर्न मिल रहा है मिल रहा है इसके अंदर। तो आज ही आप sbi विजिट कीजिए और म्यूचुअल फंड में अगर आप investment करना चाहते हो तो sbi की बेस्ट स्कीम है sbi Nifty index fund, इसमें रिस्क भी बहुत कम है। तो चलो दोस्तों मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।